यह सब्भेता महामारी से नश्ट नहीं होगी यह सब्भेता महायुद्धों से भी नहीं यह नश्ट होगी अज्ञान के भार से अज्यान इतना ताकतवर हो गया था कि अज्यानी दिखना फैशन ही नहीं जीने की जरूरी शर्त बन गया था वैज्यानिक बहुत कम वैज्यानिक दिखना चाहते थे अर्थ शास्त्री बहुत कम अर्थ शास्त्री दिखना चाहते थे इतिहासकार बहुत कम इतिहासकार कई पत्रकार डरे रहते थे कि उन्हें बस पत्रकार ही न समझ लिया जाए वे सब मस्खरे दिखना चाहते थे हर आदमी आइने के सामने खड़ा अपने भीतर एक मस्खरा खोज रहा था इस कोशच में एक आदमी अपने दोस्तों के ही नाम भूल गया एक को तो अपने गाउं का ही नाम याद नहीं रहा बुद्धी और विवेक को खतरनाक जिवाड़ों और विशाड़ों की तरह देखा जाता था जो भायानक बिमारियां पैदा कर सकते थे इसलिए गंभीर लोगों को देखते ही नाक पर रुमाल रख लेने का चलन था एक दिन अज्ञान सिर के उपर बहने लगेगा तब उपरने की कोई तकनीक कोई तरीका किसी को याद नहीं आएगा तब भी मस्खरेपन से बाज नहीं आएंगे कुछ लोगों एक विद्रूप हाज से गुणजेगा फिर अंतहीन सनलाटा चा जाएगा चालन थोगेजश के तक किसी रच्चार अज्चार चाहा हाज जाएफजा था kijken इसाल आएजीन से अंतह था भी मस्खरेपों